फिर से एक सुन्दर सुबह दिखाने के लिए परमेश्वर हमसे प्रस्तन हुआ उसकी स्तुती हो इस अनुग्रहित सुबह में पवित्र बाइबल से योना की पुस्तक दूसरे अध्याय का नोवे वाकिकी और अपना ध्यान केंद्रित करें परंतु में उचे शब्द से धन्यवात करके तुझे बलिदान चड़ाऊंगा जो मनत मैंने मानी उसको पूरी करूंगा उद्धार यहोवा ही से होता है अनुग्रहित वचन के अधार पर उद्धार यहोवा ही से होता है पिशै पर मनन करने के लिए प्रभू मैं समर्पित हूँ परमेशर का प्रचारक था योना योना नाम का अर्थ है निश्कलंक नाम में निश्कलंकता थी पर एक बार अपनी प्रवर्थी ने उस निश्कलंकता को खतम कर दिया असीरियन सामराज्जी की राजधानी थी निनवे इसराइल का मुख्य शत्रू था क्योंकि असीरिया ने कुछ वर्ष पहले इसराइल पर आक्रमन किया और उस आक्रमन में इसराइल हार गया था हार के भाव को अपने अंदर सुरक्षित रखने के कारण नाम में निश्कलंगता होने के बाद भी योना नाम के प्रवाचक की प्रवर्ती ने उस निश्कलंगता को नश्ट कर दिया परमेश्वर की दया न्याय उस निनवे नगर के लिए ना हो पर निन्वे को परमेशर पूरी रिती से नश्ट कर दे ऐसा आगरह अपने अंदर संजो कर रखने की कारण परमेशर की आगया जो निन्वे नगर जाकर परमेशर के भचन को बताने की बजाए उसके विपरीत योना प्रवाचक तर्शिश को चला गया प्रवाचक जानता था निन्वे नगर को नश्ट करने वाली बातें परमेशर ने उसे बताई थी लेकिन यदि लोगों ने अपनी गलतियों को मान कर पश्यताप कर लिया तो परमेशर को उन पर दया करुना आ जाएगी और उनको परमेशर बचा लेगा और प्रवाचक ऐसा बिलकुल नहीं चाहता था प्रवाचक चाहता था कि परमेशर पूरी रीती से निन्वे नगर को नश्ट कर दे इसलिए आग्या का उलंगन कर निन्वे के स्थान पर वह तर्शीष को चला गया तर्शीष जाने की यातरा में जहाज तूट जाए ऐसी समुद्र में आंधी आई उस जहाज के दूसरे यातरी अपने अपने देवताओं को पुकारते समें सत्य प्रवु जो आकाश और समुद्र का राजा है उससे योना प्रातना नहीं कर पा रहा अंत में जहाज के अन्य यातियों ने योना को समुद्र में फैंक दिया और योना को ये मंजूर भी था कि उसे समुद्र में फैंक दिया जाए अपने नाम की अनुसार कारे ना करने वाले योना कष्ट के समय प्रातना ना कर पाने की कारण समुद्र में फेक दिया गया लेकिन पर्मेशर करुणा का धनी है इसलिए समुद्र की गहराई में भी योना को निगलने के लिए एक बड़ी मचली को प्रभू ने तयार कर रखा था ऐसा योना तीन रात और तीन दिन मचली के पेट में रहते वे प्रातना की दूसरे अध्याई के दूसरे वाक्य में योना कहता है मैंने संकट में यहोवा की दोहाई दी और उसने मेरी सुन ली है अधोलो के उदर से मैं चिला उठा और तूने मेरी सुन ली सात्वा वाक्य जब मैं मूर्चा खाने लगा तब मैंने यहोवा को समांग किया और मेरी प्रातना तेरे पास वरन तेरे पवित्र मंदिर में पहुँच गई जहाद से समुद्र में फेंके जाने के समय यदि योना ने प्रातना की होती तो अधोलोग के उदर में जाने से पहले परमेशर उस पर दया करता लेकिन इसके लिए असक्षम योना जब महामशली के उदर में प्रातना करता है तो मेरे प्रियों परमेशर का उद्धार उसे ढूनते वे वहाँ भी पहुँच गया इस सुबह आपकी गिरीवी अवस्ता आपकी पतन की अवस्ता चाहे कितनी भी गहरी हो तो भी वहाँ भी यदि आपने पून हिर्दय से दोहाई दो और स्तूती रुपी बलिदान परमेशर को चड़ाएं तो आपका उद्धार असाध्य और अन्य नहीं है आपका उद्धार योहोवा की योर से होगा दूसरे अध्याई के दस्वे वाक्य के अनुसार यहोवा ने महा मचली को आग्या दी और उसने योना को स्तल पर उगल दिया इस सुबह आपकी आत्मा का उद्धार शरीर की चंगाई मन का सामाधान बुद्धी की जागरुपता ये सभी उद्धार यहोवा ही की ओर से होता है इस्वमसी मात्र ही से ये हो सकता है इन वचनों के निमित आप उन्हें प्राप्त करें पूरे मन से हुरुदय से दोहाई और स्तूती रूपी बलिदान उसे चड़ाएं इन वचनों से प्रभु आप सभी को आशिशित करें Have a blessed day